ये हमारे लिए एक leadership का lesson है, leadership मतलब क्या होता है? उस system को हम बिलकुल silent mode पर डाल देते हैं, blank mode पर डाल देते हैं, अब उसमें जो जा रहा है ना under, वो सिर्फ energy जा रही है, तभी मेरा यहाँ खड़ा रहना और आपका यहाँ बैठना सफल हो पाएगा, बिना charge किये चल सकता है phone नहीं ना, तो आज जो यहाँ पर है ना, आप सब लोग यहाँ पर हमारे साथ, वो क्यों है, पता है, क्यों है बताओ, हाँ समझना चाहता हूं कि आप मेरी भाषा समझ पा रहे है या नहीं, इसी लिए मैंने आपको कहा कि सब खड़े हो जाओ, और सब बैड़े हो, क्यों, क्योंकि मेरी बात यहाँ पर खड़े रहे के, जब मैं बोलूंगा, तो आप लोगों को समझ में आएगा, तभी मेरा यहाँ खड़ा रहना, और आपका यहाँ बैठना, सफल हो पाएगा, और चाहता है और आप मुझे एक बात बताओ, कि जो फोन अभी आपके हाथ में है, क्या वो फोन, पिछले दो महिने से चला इचार्ज किये? अरे अरे बाबा बिना चार्ज किये चल सकता है फोन नहीं न जो आप यूज कर रहे हो जो आप उपियोग कर रहे हो जितना घंटा आप उसका उपियोग करोगे उतना कम वो चलेगा बरबरे चार घंटे अगर फोन पे बात करोगे तो चार गंडे में बैटरी खतम हो जाती है पाच्वा गंडा चार्ज करना पड़ेगा सर आप लोग आपके शरीर को आपके दिमाग को कितना यूज करते हो चार्ज करते हो तो आज जो यहाँ पे है ना आप सब लोग यहाँ पे हमारे साथ वो क्यों है पता है क्यों है बताओ आज हम यहाँ पे क्यों है अगर वो सुबह जल्दी रहते रहके टाइम से मैनेजमेंट करके खुद का फोन चार्ज कर लेते तो सब के सामने वट से बता पते ना कि मेरे पास भी फोन है लेकिन जब टाइम था तब उन्होंने चार्ज नहीं किया इसलिए आज वो मौका चला गया अब आप लोग के पास है कि अभी यह टाइम है खुद को चार्ज अप करने का तो आपको यह मौका गवाना नहीं है यह हमारे लिए एक लीडर्शिप का लेशन है लीडर्शिप मतलब क्या होता है नेतरित्व ठीक है जो आपको बताता है समझाता है बच्पन में जब आप के दाथ महीं थे ना तो आपको आपकी मा और बाबा यह आपका नेतरित्व करते थे जब आपकी जबान नहीं थी लेकिन अभी हम यहाँ पे बैठें इस टेबल में मैंने कहा था कि दस सेकेंड में वापिस आ जाना अब यह आप नहीं कह सकते कि आपको मेरी बात समझ में नहीं आई क्यूंगी जब मैंने आपसे बोला खड़े हो जाओ तो आप खड़े हो गए जब मैंने आपसे बोला कि आप बैठ जाओ तो आप बैठ गए हैं मतलब आपको मेरी बात समझ में आ रही थी मैंने कहा दस सेकेंड में आप अपनी जगा पे आ जाना लेकिन फिर भी हमें यह पता नहीं था कि हमारे टेबल पे चैर कितनी बची एक जादा रख दी एक कम रख दी अब वहाँ पे प्रॉबलम जो थी तकलीव जो थी वो किस की थी पुरे ग्रूप की क्या गलती थी पहली चीज एक से जादा आदमी ने सोचा जब आपकी एक फैमली बन गई पांच लोगों की तो एक से जादा आदमी ने सोचा दूसरा एक से जादा आदमी ने ओर्डर दिया और तीसरा एक से जादा आदमी ने काम किया समझे चैर रखने कितने गए दो लोग खुद की भी रखा है और बागल वाली की भी रखा है है ना तो यहाँ पे कौन सी चीज थी जिसकी वज़ा से सक्सेस्फुल होने में थोड़ा लेट हुए सामन्य तालमेल अब यह सामन्य तालमेल कैसे आएगा आज अपर उसी पे बात करेंगे सामन्य चीजे क्या थी सर क्या थी सामन्य चीजे में आपसी तालमेल तो आपसी तालमेल कैसे बनता है वारता लाप करके बात करके ठीक है दूसरा दूसरा सुनना बोलना सुनना अगर सभी बोलेंगे तो सुनेगा कौन भाई अगर आप भी बोल रहे हो मेरे सामने तो क्या आप सुन पाओगे तो यहाँ पे एक चीज समझना अगर आपको कोई काम करने के लिए किसी और की जरूरत पड़े तो भाईया आप अभी तक चार्ज नहीं हो और सबसे फास्ट चार्ज अगर करना हो फोन को तो सर कैसे करेंगे कि आप अपना फोन फास्ट चार्ज कैसे कर सकते हैं और बहुत सिंपल सा है सब लोग करते भी है है किसी के बाद हनसर की देदू डेटा आफ्स करके और मुबाइल आफ्स करके जोरदार तालिया भाई के लिए क्यों डेटा आफ्स करते हैं तो फास्ट चार्ज होता है और मुबाइल आफ्स करते हैं तो और भी जदा फास्ट चार्ज होता है रीजन क्या है जो system होता है ना phone का system उस system को हम बिल्कुल silent mode पर डाल देते हैं blank mode पर डाल देते हैं अब उसमें जो jar है ना under वो सिर्फ energy जा रही है है ना power जा रहा है उसके अलावा कुछ use नहीं हो रहा है आप अगर 4 गंटे में phone charge करते हो fast charger से तो 4 गंटे में with data charge होता है आपने data अगर बंद किया तो 3 गंटे में होगा और अगर आपने phone ही बंद कर दिया तो 2 गंटे में हो जाएगा कितना fast काम होगा इसका मतलब खुद को charge करना हो तो आपको क्या करना पड़ेगा अपने आपको off करना पड़ेगा और आप अपने आपको off कैसे करते हो पता है आप अपने आपको off करते हो distract होके distract मतलब अपने मन को भटका कर मेरे को अपने सुच्छू आई मुझे पानी पीने जाना है चल बाहर एक round मार के आते है थोड़ा fresh हो जाएंगे है ना यह distraction है आपका यही distraction है आपके sales के अंदर application अपने phone में है ना undescent application आ जाता है तो वो data भी खराब करता और फाइदा भी किछ नहीं देता वैसे ही आपने जो पसंद किया है इस company को तो यह company किसकी हुई